नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Growpunji में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे TATA MOTORS लिमिटेड स्टॉक के बारे में, जिसकी प्राइस चल रही है 441 और इस स्टॉक ने कल के दिन डेढ़ परसेंट से ज्यादा की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। दोस्तों कल के दिन TATA MOTORS में एक न्यूज भी आई है जिसका इंपैक्ट हमें आने वाले टाइम में TATA MOTORS में देखने को मिल सकता है, इसलिए सबसे पहले ये जानेंगे क्या न्यूज है। एंड सेकंड जो स्टॉक है वो है TATA POWER, जिसकी प्राइस चल रही है 245 और इस स्टॉक ने ऑलमोस्ट 3% की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। दोस्तों TATA POWER में भी जो न्यूज है उस न्यूज को जानेंगे और बाद में दोनों स्टॉक्स की एनालिसिस करेंगे कि हमें ये दोनों स्टॉक में, टाटा की ये दोनों स्टॉक में शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। दोस्तों सबसे पहले TATA POWER स्टॉक के बारे में जानेंगे, जिसकी प्राइस चल रही है 245 और इस स्टॉक ने फ्राइडे के दिन ढाई परसेंट से ज्यादा की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। वैसे तो फ्राइडे के दिन मार्केट में 200 पॉइंट का पॉजिटिव अपट्रेंड देखने को मिला है। मार्केट ने सत्रह हजार साढ़े छह सौ के ऊपर पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। यहाँ से मार्केट में हमें और स्ट्रॉन्ग बुलिश देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों देखते हैं मार्केट में आगे क्या होता है, लेकिन आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ TATA POWER और TATA MOTORS स्टॉक के बारे में। लेकिन दोस्तों ये दोनों स्टॉक के बारे में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और ऐसे ही स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स की न्यूज और स्टॉक्स की एनालिसिस करके मैं आपके लेके आता रहूं। और साथ ही दोस्तों आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको स्टॉक मार्केट रिलेटेड सभी न्यूज हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी और साथ ही शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक्स भी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। दोस्तों TATA POWER में जो न्यूज है वो न्यूज ये है कि TATA POWER को अप्रूवल मिल चुका है एनसीएलटी कंपनी के साथ मर्जर का, जो TATA POWER के लिए एक अच्छी न्यूज है और आने वाले टाइम में इसका एक गुड इम्पैक्ट भी हो सकता है TATA POWER के स्टॉक में। लेकिन दोस्तों ये तो रही न्यूज की बात। अगर हम बात करें कंपनी के फंडामेंटल की और कंपनी के ग्रोथ की, तो दोस्तों TATA POWER का टेक्निकली भी बहुत अच्छा है और फंडामेंटली भी TATA POWER एक अच्छा स्टॉक है, इसलिए आप इस स्टॉक में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट से TATA POWER एक बहुत ही अच्छा स्टॉक है, जिसे आप थ्री टू फाइव ईयर अगर होल्ड करके चलेंगे तो आपको TATA POWER के स्टॉक में काफी अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे। दोस्तों TATA POWER ने इस टाइम पे जब मार्केट डाउन आया था, 18,000 से मार्केट 15,600 और 15,700 के पास आया था, तो भी TATA POWER ने परफेक्ट अपने 200 के सपोर्ट का रिस्पेक्ट करके एक रिवर्सल दिखाया था। आप देख सकते हैं 203 के प्राइस से TATA POWER ने परफेक्ट एक रिवर्सल दिखाया है। दोस्तों अभी TATA POWER चल रहा है 245 और TATA POWER ने जब तक 260 के ऊपर सस्टेन नहीं होगा और क्लोजिंग नहीं देगा, ये तो दोस्तों मैं शॉर्ट टर्म के लिए बता रहा हूँ, जैसे ही TATA POWER 260 के ऊपर सस्टेन होगा तो दोस्तों फिर से 269 की प्राइस पर TATA POWER में एक रेसिस्टेंस है। जिस दिन TATA POWER 270 के ऊपर क्लोजिंग देगा उसके बाद में हमें TATA POWER के स्टॉक में साढ़े तीन सौ तक के टारगेट शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि 260 और 270 का जो रेसिस्टेंस है वहां पर TATA POWER सस्टेन हो रहा है और वहीं से डाउन की तरफ आ जाता है। जिस दिन TATA POWER 270 के ऊपर सस्टेन होगा उसके बाद में TATA POWER के स्टॉक में हमें ऊपर की तरफ बड़े टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं। इसलिए आप TATA POWER के स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रख सकते हैं और ऑलरेडी TATA POWER में कंटिन्यू कुछ ना कुछ अच्छी न्यूज आती जा रही है, जिसका इम्पैक्ट हमें अभी तो देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में, आने वाले क्वार्टरली रिजल्ट में हमें देखने को मिल सकता है। अब हम बात करेंगे TATA MOTORS की, जिसकी प्राइस चल रही है 441 और इस स्टॉक ने डेढ़ परसेंट से ज्यादा की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। जैसा कि दोस्तों कल के दिन TATA MOTORS का रिजल्ट आया था, सेल्स का रिजल्ट आया था, जिसमें TATA MOTORS का सेल्स काफी अच्छा बताया गया है। TATA MOTORS का जो ईयर ऑन ईयर जो ग्रोथ है वो भी काफी अच्छा है सेल्स का, जो कंपनी के लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज है, क्योंकि कंपनी का सेल्स इंक्रीज हुआ है तो ऑब्वियसली कंपनी के रेवेन्यू पर तो इम्पैक्ट होगा ही। और साथ ही दोस्तों जो सेकंड न्यूज है वो न्यूज ये है कि TATA Motors, Tata company, Tata company और महिंद्रा कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल लेके आएंगे आने वाले टाइम में। दोनों को न्यूज चल रहा है कि टाटा और महिंद्रा दोनों मिलकर डिस्कस कर रहे हैं आने वाले टाइम में और इलेक्ट्रिक गाड़ी लेके आने का, जिसका इम्पैक्ट भी हमें TATA MOTORS में आने टाइम, आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। इसलिए दोस्तों कुछ ऐसे स्टॉक्स होते हैं जिन स्टॉक्स को हमें अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रखना चाहिए। मार्केट में जब डाउनफॉल आता है तो उस चीज से पैनिक ना हो, क्योंकि जो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है और जिनका फ्यूचर है, आने वाला जो टाइम है वो है इलेक्ट्रिक व्हीकल का, तो उसी हिसाब से हमें ऐसे स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके रखना चाहिए। अप एंड डाउन्स आते रहेंगे, आपको पैनिक नहीं हो रहा है अगर आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट किया है तो। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो दोस्तों ऑब्वियसली ट्रेडिंग में आपको लॉस और प्रॉफिट दोनों देखने को मिलता है। इस टाइम पर TATA MOTORS ने कंसोलिडेशन दिखाया है, कुछ दिनों तक एक ही रेंज में घुमा है, जहां TATA MOTORS 440 और 425 की रेंज में घुमा है, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह रुपए की रेंज में घुमा है। दोस्तों कल के दिन फ्राइडे के दिन TATA MOTORS ने 440 के ऊपर क्लोजिंग दी है, तो दोस्तों एक पॉजिटिव क्लोजिंग है। TATA MOTORS जैसे ही 446 के ऊपर सस्टेन होगा उसके बाद में हमें TATA MOTORS में ऊपर की तरफ 270 के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि 270 की प्राइस पर फिर से TATA MOTORS में एक रेसिस्टेंस है। अगर TATA MOTORS 270 के ऊपर सस्टेन होता है तो दोस्तों फिर से हमें TATA MOTORS में ऊपर की तरफ और अच्छा अपट्रेंड देखने को मिल सकता है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।